हेलो गाइस तो आज मैं बिल्कुल यूनिक स्टाइल से बनाती हूँ मेयोनी पास्ता। मेरा स्टाइल है, चलो देखते हैं इसकी फुल रेसिपी। खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है और बहुत सिंपल है, झट से बन जाता है। कोई गेस्ट आए या फिर आपके पास कुछ ना हो तो ये बना के खा सकते हैं। तो मैंने सबसे पहले गैस ऑन कर दी है, उसमें रख दिया है पानी और पानी को अच्छे से खौलने देंगे, खौलना ज़रूरी है। उसके बाद मैंने ये डिज़ाइन का पास्ता ले लिया है और खौलते हुए पानी में इसको डाल देंगे। मैंने आधा पैकेट ले लिया है, यानी कि मैंने 250 ग्राम्स करीब ये मैंने पास्ता इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से एक बार हिला देंगे, नहीं तो वो चिपक जाता है नीचे, ठीक है। अब ये मोटे साइज़ के हैं ना, तो जल्दी नहीं पकते हैं, इनको पकने में बहुत टाइम लगता है। तो अब मैं इसको देखूंगी, ये देखिए कलर हल्का सा चेंज हो गया है ना, और मैं आपको दिखा देती हूँ ऐसा इसको उठा के, ये देखो मुड़ने लगा है, तो ये पक चुका है। बस दो तीन मिनट के लिए मैं इसको ऐसे ही गर्म पानी में रहन दूंगी, उसके बाद इसको छान के निकाल लूँगी ठंडे पानी में रख कर, ठीक है। ये हमारा तैयार हो चुका है। अब पास्ता बनाने के लिए गैस ऑन कर दिया है, कढ़ाई रख दी उसके अंदर। अब मैंने इसमें मूंगफली का तेल डाल दिया है, आप कोई सा भी डाल सकते हैं। तेल मैंने कम लिया है, बताती हूँ क्यों बाद में। अब इसमें लहसुन बहुत ज़्यादा डलता है तो मैंने एक गट्ठा लहसुन काट लिया है बारीक, और प्याज भी मैंने दो से तीन काट लिए हैं बड़े साइज़ के बारीक बारीक, ठीक है। अब मैंने लहसुनों को थोड़ा सा दो तीन मिनट के लिए ऐसे हिला दिया है, इतना लाल हो जाए। उसके बाद जो बची हुई प्याज है हमारी पतली पतली, ऐसे हम उसमें डाल देंगे। अब इसको हम अच्छे से भून लेंगे ताकि जो हमारे लहसुन है वो थोड़े रेड हो जाएं और जो हमारे प्याज हैं वो पिंक कलर के हो जाएं, ठीक है। ये देखिए कितना सही तरीके से पक चुका है। हमें इसमें प्याज को ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ इतना ही रखना है। अब इसमें ज़्यादा कुछ मसाला नहीं जाएगा, सिर्फ मैं इसमें डालने वाली हूँ ये कुटी हुई मिर्ची, या फिर आप इसको चिली फ्लेक्स बोलते हैं तो ये आप डाल दीजिए अपने हिसाब से। मैंने इसमें एक डेढ़ चम्मच करीब चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं, ठीक है। आप जितना चटपटा खाना चाहें उतना डाल के इसको भून दीजिए। गैस तेज़ में है तो देखिएगा आप उसको हिलाते रहिएगा, नहीं तो आपकी प्याज जो है वो जल सकती है और मिर्ची भी जल सकती है। अब इसमें जाने वाला है मेयोनीज़, क्योंकि हम mayonnaise pasta बना रहे हैं तो मेयोनीज़ मैं थोड़ा थोड़ा करके डालूंगी और देखते रहूँगी कि मुझे ग्रेवी कितनी चाहिए उसमें, उसके हिसाब से हम मेयोनीज़ डालेंगे। और मैंने तेल स्टार्टिंग में कम इसलिए डाला था क्योंकि मेयोनी जो होता है वो ऑलरेडी तेल, दूध और विनेगर से बनता है, जिसमें तेल की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए हमने अपने स्टार्टिंग में तेल कम डाला था। जैसे हम इसको पकाते जाएंगे वैसे ही ये मसाला अपना तेल छोड़ता जाएगा, ठीक है। तो आप तेल स्टार्टिंग में कम रखिएगा। अब मैं इसको देख रही हूँ कितना मुझे ग्रेवी चाहिए है, मुझे जितना ग्रेवी की ज़रूरत रहेगी उतनी मेयोनीज़ मैं इसमें डाल दूँगी। अब ये देखिए इतना मैंने इसमें डाल दिया है मेयोनीज़। अब जाएगा इसमें मैगी मसाला, और ये मैंने दो पैकेट ले लिया है, इसको डाल दिया है मैंने। और मैं इसको इतना ज़्यादा ग्रेवी इसलिए बना रही हूँ ताकि जो हमारे पास्ता बनेंगे उसमें हर एक पास्ता में इस मसाले का स्वाद आ जाए, इसलिए मैंने इसमें ये डाला है, ठीक है। इतना लिया है मेयोनीज़। अब जो हमारी मेयोनीज़ रहती है उसमें भी नमक रहता है और जो हमारा ये मैगी मसाला है उसमें भी नमक रहता है, इसलिए मैंने उसमें अभी नहीं डाला है। मैं आपको बताती हूँ कब डालना है, ठीक है। मैंने गैस को स्लो कर दिया था और ये देखिए मसाला अच्छे से हमारा भुंज के तैयार हो चुका है। मैक्रोनी भी हमने इसमें डाल दी है, देखिए कितनी निथरी हुई बनी है, यानी पूरे उसके दाने हैं अलग अलग हैं। अब पूरे हल्के हाथों से पूरे मैक्रोनी को, या आप पास्ता बोल दीजिए, ठीक है, और उसको मैंने उसको अच्छे से मिला दिया है, पूरे मसाले में अच्छे से लटपटा दिया है। ऐसे आप उसको थोड़े दो तीन मिनट के लिए अच्छे से मिला के भून लीजिए। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है ना। अब मैं इसको टेस्ट करूँगी। टेस्ट करने के बाद हमें पता चलेगा कि हमें इसमें क्या चीज़ डालना है, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप नमक डालिएगा। मेरे को इसमें दो चम्मच नमक की ज़रूरत पड़ रही है, तो आप अपने हिसाब से उसमें डाल सकते हैं नमक, आपको जितना नमक चाहिए, ठीक है। बस अब एक बार अच्छे से उसको मिला के दो तीन मिनट के लिए और उसको भून दीजिए। देखिए कितना सुंदर बन के निकला है। इसको आप खाइए और दूसरों को भी ऐसे यूनिक स्टाइल से बना बना के खिलाइए ताकि जो आपका पुराना स्वाद है वो आप भूल जाएं और नए तरीके से बनाएं। तो मेयोनी पास्ता आपको अच्छी लगे तो SUBSCRIBE करिएगा मेरे चैनल को, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, COMMENT करिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिएगा। आपको कोई रेसिपी आती है तो आप मुझे बता सकते हैं और आप क्या देखना चाहते हैं वो भी COMMENT में लिख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए मेरा पास्ता भी मैंने सर्व कर लिया है और इसको मैं मैं गरम गरम खाऊंगी, बिल्कुल मस्त। आप भी एंजॉय करिएगा इसको बनाने के बाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।